ब्रहमांड दुनिया की सबसे रहस्माई चीजों में से एग जिसमें श्टार्स यानि तारे भी होते हैं आपने कभी न कभी तो सोचा होगा कि आखिर आसमान में कितने तारे हैं इसी को लेकर अमेरिकन एस्ट्रोनॉमर कार्ल सैगन कहते हैं कि ब्रहमांड में तारों की संख् हैं पर मैंने सिर्फ एक गैलक्सी यानि की मिल्की वे की बात की है और आपकी जानकारी के लिए बता दू कि इस ब्रहमांड में हमारी गैलक्सी की तरह लगभग दो लाख करोड गैलक्सी मौजूद हैं पतलब एक गैलक्सी में 40,000 करोड तारे तो दो लाख करोड गैलक्सी और नहीं में से एक तारे का नाम स्टीफेंसन 218 और अगर बात करेंगे यह तारा कितना बड़ा है तो मैं आपको बता दूँ यह तारा सूरत से 2150 गुना बड़ा है अब तो आपको पता ही चल गया होगा कि यह यूनिवर्स कितना जादा मिस्टीरियस है अब आपको इस तार प्लैटिनरम में मौझूद है और अगर बात करें टेंपरेचर सूरज है उसका टेंपरेचर है 5500 डिग्री से और वहीं इस तारे का टेंपरेचर 2930 डिग्री से जबकि यह तारा सूरज से 5 गुना ज्यादा चमकदार है और अगर हम स्टीफेंसन 218 तारे का चकर लाइट की स्पीड यानि की तीन लाख किलो मीटर पर सेकंड की रफ्तार से भी लगाए तो हमें इस तारे का एक चकर लगाने में 5 गंटे का समय लगेगा और यह तारा इतना बड़ा है कि इसके अंदर करीब 10 अरफ सूरज समा सकते हैं और इस तारे को ब्रहमान का सबसे बड़ा तार मौजूद हों जिसे अभी तक हम नहीं डूण पाए हैं क्योंकि इतना जादा रहसमय है यह संसार आई होप आपको वीडियो काफी इंफोमेटिव लगी होगी अगर आपको वीडियो पसंद आज हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा और अगर चैनल पर पेल आइकन को जरूर राण करें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक अपना ख्यार लखें और सपोर्ट करें